नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसे मुद्दे को लेकर थोड़ी बात करना चाहता हूं जो मैं नहीं कर चुका किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर, और मैं नॉर्मली ऐसे वीडियोस नहीं बनाता क्योंकि as someone who tried his hand at acting at almost the age of 40 after 15 years as a sports journalist, और जो इस नए लाइन में अपना नाम बनाने की कोशिश कर रहा है, शायद मुझे इतनी कड़वी बात नहीं कहनी चाहिए। बट इस मुद्दे को लेकर काफी उलझन में हूं और इस मुद्दे को लेकर मेरे कुछ दोस्त, कॉलीग्स और अक्वेंटेंसेस वो भी जुड़े हैं। बात है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के खिलाफ जो डिसकंटेंट, जो फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, और इससे जुड़ी बात कि बड़े-बड़े हिंदी फिल्म्स फ्लॉप क्यों हो रहे हैं। अब मैं जानता हूं कि एक पार्ट टाइम एक्टर होने के नाते ये जो मैं कहने जा रहा हूं इससे शायद मुझे ही नुकसान हो। I have delayed Yash Raj Productions film lined up जिसकी रिलीज इस साल होनी थी, पर अब शायद ये पिक्चर अगले साल ही आएगी। और इसके साथ एक नेटफ्लिक्स की फिल्म भी है 2023 में आने वाली है, as well as a couple web series. और एक एक्टर होकर इतनी सच्चाई बोल के शायद कोई सुने और बोले कि यार ये क्यों इंडस्ट्री के खिलाफ बोल रहा है जब खुद इंडस्ट्री का हिस्सा है। ठीक है, सही बात है, पर एक पत्रकार भी हूं मैं और सच्चाई बताना मेरा काम है। और as a fan of Hindi films, as someone who grew up in Mumbai watching films almost every Friday, every weekend, जिसके पिताजी एक एक्टर थे 40 साल तक, I am concerned about the industry जिसमें मैंने कदम रखा 3 साल पहले। और जिस तरह से बड़े स्टार्स की फिल्में पिट चुकी हैं, हाल ही में बड़ी बजट की फिल्में सम्राट पृथ्वीराज और शमशेरा बॉक्स ऑफिस पर पिट गई। सम्राट पृथ्वीराज के फेलियर का मतलब है कि अक्षय कुमार की पिछले 5 फिल्मों से ये चौथी फ्लॉप है, आफ्टर बेल बॉटम, अतरंगी रे और बच्चन पांडे। लक्ष्मी बॉम्ब तो थी बेकार फिल्म और रिपोर्ट्स के मुताबिक ओटीटी सेल के बाद प्रोड्यूसर्स ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट बनाया, but the fact is that had the film released in theatres it would have tanked. वही अक्षय कुमार दोस्तों, जिन्हें लोग एक समझदार, बैंकेबल और बिजनेस माइंडेड सुपरस्टार मानते हैं और जो सरकार के समर्थन में इतनी सोशली रेलेवेंट फिल्में बना चुके हैं और जो मोदी जी के साथ इतने बार फ्रेम में साथ दिखे हैं। सोचिए, जिस एक्टर को कुछ समय पहले मोदी सरकार इतना फ्री टाइम दे रही थी, इतना प्रमोट कर रही थी, उनकी फिल्में पिट रही हैं दाएं बाएं। और फिल्म ट्रेड रिपोर्ट्स के मुताबिक अक्षय कुमार की पिछले हफ्ते की रिलीज रक्षाबंधन भी कुछ ज्यादा नहीं कर सकी बॉक्स ऑफिस पे। और फिर शमशेरा, रणबीर कपूर की आखिरी रिलीज जिसमें यशराज फिल्म्स ने कुछ 150 करोड़ के आसपास खर्च किए, ये भी फ्लॉप। अलग बात है कि यशराज ने फिल्म के रिलीज से पहले ही अपने जेब में कुछ 200 करोड़ डाले ओटीटी और सैटेलाइट राइट्स बेच के।
मगर डर का माहौल फैल चुका है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के अंदर, क्योंकि इस साल सिर्फ कश्मीर फाइल्स, भूल भुलैया टू और गंगूबाई काठियावाड़ी पैसे बना चुके हैं। बाकी स्टार्स की फिल्में ओपनिंग नहीं ले रही और कुछ साउथ इंडस्ट्री के फिल्म्स चल रहे हैं। Not all South Indian films targeted at pan India success however, ये मैं आपको बता दूं, क्योंकि प्रभास, सुपरस्टार प्रभास की फिल्म राधे श्याम बहुत बहुत बड़ी फ्लॉप रही। तो ऐसा नहीं है कि हर साउथ की बिग बजट डब्ड फिल्म चल रही है नॉर्थ में, बट खतरा जरूर है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को। लाल सिंह चड्ढा को लेकर खबर है कि फिल्म की ओपनिंग आमिर खान की पिछले दस साल में सबसे कम है, मतलब ये फिल्म भी पिट गई और माहौल और भी खराब हो गया है हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के लिए। अब दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं ये बताना चाहता हूं आपको कि ये ट्विटर पे जो हर दिन किसी फिल्म को बॉयकॉट करने के हैशटैग बनते हैं, इन्हें देख के तो मैं बहुत हंसता हूं। यार सोचिए, जिस देश में 1.4 बिलियन लोग हैं, वहां नकली बॉट से बने हैशटैग को सैंतीस हजार रीट्वीट्स मिलते हैं और इसे हम सीरियसली लेते हैं। क्या आप जानते हैं कि इंडिया का सबसे छोटा, सबसे कम इस्तेमाल किया गया और सबसे इररेलेवेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्या है? Twitter. So please let's not get carried away by paid campaigns. Hashtag से किसी फिल्म की सक्सेस या फेलियर से कुछ लेना देना नहीं है। मैं मीडिया में हूं, मैं जानता हूं फिल्म बेकार है तो नहीं चलेगी, सिंपल बात। Instead let's focus on the bigger picture, the actual problem facing the industry, और वो है मेरे हिसाब से एक, अच्छे इंगेजिंग और एंटरटेनिंग स्क्रिप्ट्स की कमी, दो, ये सीधे हॉल से ओटीटी पे रिलीज होने का कम फासला, और तीन, मल्टीप्लेक्स सिनेमा के रेट्स। अब दोस्तों मैं अस्सी के दशक में जन्मा हूं और नाइंटीज़ में इतनी हिंदी फिल्में देख चुका हूं बड़े पर्दे और छोटे शहरों में, मतलब बड़े शहर और छोटे शहरों में, सिंगल स्क्रीन सिनेमा घरों में, हाउसफुल, पब्लिक पागल, सिक्कों की बौछार बड़े पर्दे पर, ये सब देख चुका हूं। और 2001 में जब आमिर खान की लगान रिलीज हुई थी तो मुंबई के ईरोस सिनेमा में जो जनता एक साथ ताली मार रही थी, कुर्सियों से उछल रही थी, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये मैं कभी नहीं भूल सकता। और दोस्तों आज वही एटीज़, नाइंटीज़ और टू थाउजेंड्स की बात इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इतने सालों तक देश के फिल्म व्यूअर्स यही देखना चाहते थे, ऐसी फिल्में, ऐसे एक्सपीरियंसेस, ऐसे माहौल। मगर तब दोस्तों एक दिन महंगी टिकट वाले मल्टीप्लेक्स आए और ऐसे मसालेदार पॉट बॉयलर टाइप फिल्में कम बनने लगी। सिंगल स्क्रीन सिनेमा घर की ऑडियंस को ये बड़े स्टूडियोज भूलने लगे, इग्नोर करने लगे। मगर इसी किस्म की फिल्में अब तक साउथ में बनती आ रही हैं, जिनके मकसद सिर्फ मनोरंजन है।
मगर क्योंकि मल्टीप्लेक्स के मालिक इतने सालों तक ऐसी फिल्मों को नीचे मानते थे, मतलब सिर्फ you know set max और सोनी पर डब्ड रिरन्स के लायक, तो ऐसी फिल्में ज्यादा नहीं दिखी मल्टीप्लेक्सेस पर। और अब देखो, जब ऐसी फिल्में सिंगल स्क्रीन में चली तो कूट कूट के जनता इन पर टूट पड़ी है देखने के लिए, और ये फिल्में सफल हुई। सोचिए, क्या टैक्सी और ऑटो चलाने वाले सरकारी कर्मचारी, मजदूर और ड्राइवर्स का हक नहीं है सिनेमा जाना? ये फॉर्मूला दोस्तों एक्शन, म्यूजिक, कॉमेडी, ड्रामा की खिचड़ी साउथ की फिल्मों में है और इसलिए ये फिल्में चल रही हैं मेरे राय में। दूसरी बात, टिकट प्राइसेस। एक मेट्रो सिटी के सिंगल स्क्रीन में शायद 120, 130 से ज्यादा कोई टिकट नहीं होता। अगर मैं गलत हूं तो माफी चाहूंगा, मगर मल्टीप्लेक्स के रेट्स क्या हैं? 200 से ऊपर। अब ऐसे रेट देखकर कितने व्यूअर्स अंदर जाएंगे सिनेमा के, बताइए। प्रॉब्लम है मल्टीप्लेक्स के मालिकों का, जिन्होंने रेट्स इतने हाई रखे। कुछ हफ्ते पहले मैं अपने 7 साल के बेटे को एक फिल्म देखने ले गया। हॉलीवुड फिल्म है जिसका बेटा कुछ 1.5 साल से इंतजार कर रहा था। ये कोरोना आने के बाद से दोस्तों पहली फिल्म थी जो मैं हॉल में देखने गया। फिल्म की टिकट्स 200 की थी पर हेड, मगर पानी की बॉटल 240, पॉपकॉर्न 380 और कॉफी 280। मतलब 2 टिकट, 2 पॉपकॉर्न, एक कॉफी, एक पानी की बॉटल और मॉल की पार्किंग देकर मेरे जेब से लगभग 1800 गए। तो जब मैं कुछ 3 साल के बाद मल्टीप्लेक्स में जाकर एक फिल्म देखने के लिए 1800 खर्च करके आया सिर्फ 2 जन के लिए, तो सोचो बाकी लोग का क्या हाल होगा। दोस्तों इस देश में 90% लोगों के पास ऐसे पैसे नहीं है खर्च करने के लिए। कोविड के बाद देश की इकोनॉमी डब्बे में है, देश की इकोनॉमी अपने आप को रिवाइव करने की कोशिश में है और यहां इतनी महंगी रेट्स लगा रखी हैं फिल्म टिकट्स, पॉपकॉर्न, कॉफी, पानी पर। मैं विनती करता हूं प्रोड्यूसर से कि अपनी कॉस्ट कम करिए, सेलिंग प्राइसेस कम करिए। मल्टीप्लेक्स वालों से विनती करता हूं कि आप भी प्राइस कम करिए, नहीं तो फिल्में नहीं चलेंगी। अपने सिनेमा हॉल्स की एंट्री पे जो 400 बत्तियां जला रखी है उन्हें बुझा दो। नियॉन लाइट्स नहीं चाहिए जनता को, उन्हें अफोर्डेबल टिकट प्राइसेस चाहिए। तो दोस्तों ऐसे मल्टीप्लेक्सेस के कारण ही तो सिंगल स्क्रीन सिनेमा बर्बाद हुए नॉर्थ में। टिकट्स और खाने पीने के दाम कम करिए और देखो क्या होता है। और अब आखिरी बात, जब टिकट्स इतने महंगे हैं और फिल्म प्रोड्यूसर्स पहले से ही ओटीटी राइट्स बेच चुके हैं, तो जनता जानती है कि यार 2 3 4 हफ्ते के अंदर साली फिल्म तो आ ही जाएगी किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर, तो क्यों 1800, 2000, 2500 खर्च करें जब फ्री में घर पे देख सकते हैं, सोफे पे बैठकर, एसी चला के, पेग बना के, चाय पी के, पनीर टिक्का खा के।
अगर फिल्म प्रोड्यूसर्स ओटीटी राइट्स बेच के ही खुश हैं तो कौन जाएगा सिनेमा घरों में, ये सोचिए आप लोग। चलो कोविड के टाइम पे लोग, मतलब मैं लॉजिक समझ सकता हूं, मगर आप सिनेमास खुल चुके हैं तो एक फिल्म को ओटीटी पे रिलीज करने के समय और लंबा करना चाहिए, है ना? इतने कम समय में फिल्म को ओटीटी पे डालने से नुकसान ही हो रहा है। क्यों करते हैं प्रोड्यूसर्स ऐसे? लालच, ग्रीड और कुछ नहीं। इतने बड़े लुक्रेटिव डील साइन करते हैं ये लोग ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के साथ कि ये सिनेमा हॉल के बारे में अब ज्यादा नहीं सोच रहे हैं। अब आप बताइए, क्यों एक चार पांच छह जन का परिवार मल्टीप्लेक्स जाकर तीन हजार, चार हजार, पांच हजार खर्च करे जब दो तीन हफ्ते के अंदर अपने घर के हॉल में आराम से बैठकर वो उसी फिल्म को देख सकती है फुल एचडी में, चार के रेजोल्यूशन में। सोचने वाली बात है ये हिंदी फिल्म इंडस्ट्री वालों के लिए। और दोस्तों, मुझे दुख होता है as a fan of Hindi films और films in general, as an actor, जब फिल्म इंडस्ट्री को बुरा नाम मिलता है और जब फिल्में फ्लॉप होती हैं। होश में आओ इंडस्ट्री को चलाने वालों, before it is too late. जनता बोल चुकी है, अब फैसला आपके हाथों में है। जय हिंद, वंदे मातरम।